कि मुझे बताईएगा अच्छा ज्या बटाईएगा इसारे सुर्टवास्राम की शादी के बारे में मिर्जा काद्यानी ने लिखा है कि जब वो कश्मीर गए तो उन्होंने शादी भी की कभी कोई ऐसी बाद लिखी हो कि मेरे निले मेरे शादी तो जो उनका नजूले है ना जो दूसरा नजूले मसी उसके बाद है वो अपनी शादी समयता है मेरी शादी हो नि मैं मसी हूं यह बात उसने लिखिए ने लिखा है यह जो तो लिखा है मिर्जा काद्यानी ने लिखा हुआ है इसने कि इस्सा खेल कावम है ना जज़रत इससलाम के अलाद मुलूव होती है ठीक है इवरान बाहिए मैं इसनी बात कर रहा था कि जब यह तकी नहीं झाए आप पीर सैब आप उनको तसली दे मैंने नकभी उनको कहा है खंसीर नकभी कहा है नदा कभी कहा है वो टटी में मरा था मैंने, मेरी ऐसी लेंगुज भी नहीं ए मैं बता देता हूं टीकि है, शक्रत्लेश मैं जाकर बताता हूं कोई खास बंदे और उनोंने मुझे कहा, मैंने कहा, ऐसा तो नहीं हो सकता आप बिल्कुल मेरी गवाई दे सकते हैं कि मैंने उसको कभी गाली नहीं दी कभी कुता कमीना खंजीर लांती कंजर कभी भी नहीं का ठीक है भाई ठीक है बहुत शुक्रिया आचा जिया भई मौँ इसने कह रहा हूं कि अगर वो उद्धर तक्सीस नहीं करते फार वोई पर रसूल न जो है वो लफज है वो भी जम्हा पर इतलाग करता तो वहां पर अगर तुम से आप से पहले हमने जितने भी रसूल बेज़े हैं बहुत से रसूल बेज़ें उनको हमने बीवी बच्छों वाला ही बनाया था इसमें से फिर ईसल्प को कैसे नीका लें ग अगर वहां पर यह उता कि उससे पहले भी तमाम रसूल हमने बीवी बच्चों वाले बेज़ें तमाम रसूल बेज़ें और वो बीवी बच्चे थे उनके पिर तमाम रसूल वहां पर भी होता तो यह सवार वहां पर बनता लेकिन वहाँ पर ये तो है ना जयावे कि हमने हाँ ये अलबते हमने बेजे रसूल ये कारज है रहा तो माना नहीं नहीं हो सकता जब फरमा दिया कि आप से पहले तो नभी पास रिसम तो अटोमेटिकली निकल गए जिन्स के सारे अफराद तो नहीं न मसे मुराद हो रहा है सवाल ताब लोगा जब सारे मुराद ले लिए गयाँ नभी पाक स्वेल स्वेल तो अलैदा है ना उन से तो फर्माया जा रहा है तो जब सारे मुराद ही नहीं है तो सवाल ही नहीं होगा सवाल तब होगा जब सारे मुराद ले लिए गया है कल नभू कल पतनी पर्सों की बात है मुसावर लगा होँआ था किएता है सेदना सिद्धेक अकबर रज्य टाला नहीं इस आयद को पेश करके दो बातों पे जोर दिया सिरफ दो बातों पे जोर दिया है कि ये कतलक कर दिये जाए तो या ये वफात पाजए तो कहता है इन दो बातों पर जोर दिया है तो इस से थाबित हुआ कि वो वफात पा गए इस सेदना सिद्धिक अकबर रज़ी तलानों का इस सद्राल ही ये था कि कतल कर दिये जाएं ये वफात पा जाएं तो लहाजा हमें दूसरी आयासे मिलता है उनकी वफात का तस्कार लिया जफोत हो गए कैसे का जाब्द जाहल से वो कोई लड़का था हमारा मौाज ही है वो भी नए ही आया भी टिक टॉक पे अभी कोई 10-15 दिन ही हुए उसे आई को वो बहस कर रहा था जो आप से नी सवाल करने आया था जब उसे दहस लिए तो आप से पर स्वाल करने आया था कि भाई उसंने मुझे यह चे बाते की चा है तो आप इसके बारे में क्या करते है मिर्दा काद्यानी ने खूद इसका जो तर्जमा किया हुआ है आप सब कोई पता है उससे पहले भी रिसोरी आया है ओपडियोगी तो कोई ऐसा आकीदा है जिसमें कोई तब दिली ना की ओ मिर्जा का दियानी में एक अकीदा है जिसमें मिर्जा ने कोई तब दिली निकी जूर बोलना नी चोड़ा दाली देना नी चोड़ा गूर बोलना नी चोड़ा मरिजे ने वो मर्त दम तो करता हुआ यह कौन सी आइट करें ने खाना पारें का दख लात में कबले में रुसर ने सुरह राफ की जोड़ा है तो मा बच्चों वाली वो सुरह तो पिर इन पर स्वाल है ना मर्ज़ियों पर दूसर आरवार सकता ब्यादर तीस सालात वस्लाव की बिभी और बच्चे का रहा है बाप बेटे की दीग्याट से इसे हैं गिंग्ने तफ्सीर कभीर में उसने बेटे ने क्या लिखा हुआ वसे बाप ने क्या लिखा हुआ है विससाइथ की तफ्सीर में कीकि की बाति हमने खुद ऐसे गाय है। कि हमें अपनी तरस से पेश करन Kubernetes की जुरूरत हिए। अजनल करें। यह यह आख जाते हुए को के तरसीर सवभीर है रहा में इतना ज्यादा तजाद है। इतना बड़ा तजाद है कि इंतहा का कि जिसको ये काद्यानी जितना भी खत्म करना चाहें खत्म नहीं कर सकते हैं बिल्कुल बराक्स लोज आगए जीत कस्रिस बिल बड़े कि इस्तपान कस्रिस बिल बड़े कि अच्छा उसके डायलाउग से लगता है कि वह ये जो कहता है छेड़ने के लिए और वह खुद भी शर्मिंदा होता है यह अलफाज कहते हुए कि मैं इनको ना छेड़ रहा हूं सिरफ ताके और ज्यादा मुखालपतिया और ज्यादा वो फिर दूसरों की वज़ा से चुप कर जाते हैं एक कस्रेस लीवारा वर्ना पहुद वो उसकी बात कर रहे ना सुहेल की सुहेल का डायलोग है ना हम कस्रेस लीवे में मस्रूफ है उसकी बात कर रहे ना आप जी हाजी होई यार यह लोग इनको पतन उनीन कैसे आज़ती रात को मैं तो हरान हुआ सारा दिन जूट बोल बोल के इनन फेरी नीद रहा वें दीए विर्जे के जूट देखते हैं सारा दिन खुद सारा दिन जूट बोलते हैं फिर सो भी जाते हैं कि अच्छे मैं आज ना जया भाई गड़ी देवेच अमेरिका ना हैं ते ओ जड़ान आपना भोल गई यह उसी वाइफ जड़ी है ना परस बोल गई यह उस देवेच फिर मैं चेक किता पिछे और गा आका हैं तुने मैं चाग दिता भाई कोई जड़ा ना ओवेच भोल गया एक को बंदा फिर मैं चेकिंगी थी तो दुसक्राइन आकाई तक्रीबान कोई चेक सौ यह उरो दी टेन उस से वेच कार्ड आन जया ना बैंक कार्ड ते फिर मैं अबर नो फून की ता मैं के एच यह जड़ान अंगा वेच आपन जड़ान परस बोल गया न उनने फि किता कुंटेट होन में उना दो जड़ान परस देखिया रहां ते उन्हें मैंना क्या वही तू परस लेया आसे तन जड़ा एन डेट सो योरो दिसां मैं खानी में 60 किलोमेटर करना है आणदा साथ किलोमेटर जानदा मैं योरो लेने नाड़ाइस हो उना क्या मोस्ट वेलकम माजा शुक्रिया यू तू अधाक इतने रुवाई याड़ाइस हो योरो ना तू लेया ते आप आए हान गाराइक खलें आगर मैं ज्याब भाई ओ नना खान भी जड़ान परस मेरे को नहीं है तो है के कार देवें चु तगरीबंदो दो तेन तेन सौई में यूज करा न अधार यूरो यूज हो सकता ही लेकिन मेरे इमान मैंने अलहम्दुलिल्ला इजाज़त नहीं दिती अधार यूज है थोड़ी के पैसान दी वजया तो ना कड़ावन आसे एई तो मैं आख रहा है यहां विए नहीं मेरे लेक्सर होंदा अकसर गाग जिलेन भॉल में दें ते फिर मैं उन्हां नहीं खुद राप्ता करके ते उन्हानों चीजां जड़ीन देना है दुनिया तो मुल इत्ते विए जने अगए अगी इवकास साप की याल चाल स्मावता अठाको यह मुनादरा ता ता तुसमी बड़े चड़े अंदे बरात ता यहां अधारे कवरी अप्टिया सामनी अक्कांद एत्त कराओं किसे नावल अबला यह नोने विख्या दाए माई है आह वह तो साधलन नहीं किसे ना साही जी को तरले बठाव यह ना दाव अरत विख्या वाद कासा बुलाओ को किसे नुबलाओ अपने किसे कादियानी नुबलाओ जीले मुनादरा तडेन कार लंदे अटबेट हो जाए पर कासा बुलाओ मेरे हमें राफ़िया ना कर दिने मर्जिया हो कम नहीं नहीं होते असलाव अलेकूम वाहिस्ताम वाहिस्ताम केल्टू है और शुकर और शुकर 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 मेरे कादियानी बलाओ उजा तड़ दुबेट सुनीयों तड़ जोड़ी आज में सेफी नाब शुकर नुबी जड़े तड़ेना कार लंदेया किसे नुबी तदलाओ जल्दी पैशाने जल्दी पैशाने जल्दी पैशाने के अजियाने बीवी बचे का जिकर ये बताने के लिए किया कि अजाद इनसान ज्यादा द्रेरी से कुर्बानी कर सकता है लेकिन बीवी बचे काम में कदम कदम पर रोक उते हैं पस बोया दोफरी रोके इनके रास्ता में बे थी अब शमान भी ना थे फिर जो समान मुइसर थे उनके इस्तमाल में भी बीवी बच्चों की वज़ा से रोके थी मगर फिर भी वो काम्याब हुए इसी तरह अब नभी रसाथ वास्वासनाम काम्याब होंगे मगर साथ ही ये भी फर्माया कि गो हमने इने काम्याब किया ये कोई अच्छा बात सुने है इस बात का अच्छा बात सुने जायरसूल भई वो तरज्वरणास जिसने नाम रखा हुआ है वो भी बाग रहे मैंने उसे का यह रहा है जरा होते ज्यूरणास पर बहस करते हैं भाग तब होते भी ज्यूरणास पर निकाल का रहा है नहीं कि अच्छा ड़ा फेवरेग पापा का थे तेखने या नाली आज़िए भी थाफ़िन नाले काम कोई बीदाफर पढ़ें फेर दोल कि मुछ मग भी सम्मझाई कि थे जिरूरणास ती मैंहों यह यारा इंज्वरणास एक ते जिरूरणास ते गल करनी है दो ते जिरूरणा आप्रकर्ट टेवन इकाल कर साकते है। है बड़ी कमाल है अज बोली घानी है तुछा में बोली घानी है आमर नजीर भाई एड़ी गोली बोली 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 माज दिये चो ठीदी माज दिया इनमें सुए सुए है हाँ ना बशूज भुजा के दिया सेंदे ना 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 या दिवाओ यार बच्पना या दिवार वकासाब हाँ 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 है तुसे सारे बार बैठे जो जाओं के गर्ली में बड़ी शोख हो दिया है काई गामाई सुए आ ना बड़ी अहाँ होंदी से रह शोख की आ या बोली कानी ये बोली आ हुआ हुआ है असा वीरे जाट बंदेया हां ते एक्षियों याद दिवा मंडेयों तक्तर मुलकिल रांसा नहीं तो रिगाल पर सुन्दा या तुछ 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 जिस होता नंगाओं भी अद्धर बंदी स्घस्टिए है टाट समान के निपोल जनर्श है तो पुस गोर्ट जानियों ने में तब पिछा क्योंकि होंकि होंड तो और वड़ी गड़ी है ना ते मैं तब पिछ और मोड़के नहीं वें है इस नहीं कोई काई चीज रहा गया यह नहीं रहा गया इवन हेक दिन एक दिन एज वह आमेर भाई एक बंदा वेच बैग छोटा इड़ा बैग नहीं हो था ना उसको अपना भाग भूल गया है तो असरो बंदे बोल जाने तो मेरा ले पीछली वारी यह उस्तु पीछली वारी में पाक्स्तान गया ना अगर एक तर्ट इसलामबाद हो गड़ी लेकर नसर नहीं ग्यावां यां वाई मेरा लेन आया सित मैंना ओओ फारान आफस के रुक्गे आसी ते लेट हो गया मनुद्ध देल आउना सित मैं उन्हों गड़ी हा टेक्सी हा लुक्या मन फारान आफस लेस लाजा सलामबाद एर तो जिसे कार गुजराइट पहुंचे थे वेख्या भी गुजराइट नी पहुंचकी नीए दुज्य दिन स्मेरिवटके वेख्या कि कि पैकेट वीचे नीना पांचे पैकेट साम मेरे हाथ न फंचे दिने चार यह पाइंसान फ्री आधनी जा जान पाइदन नंबर जेना वो ते मबार विटते नंबर आई जे स्टाइब के बढ़ने जाये हो जान से जोने ने ने लेख्याइब करें वह वी जे डियाने ओ सावानी मर्दान जना बेली ते ओफ जो जेड़ान भोल गया है कि ठीक हो है मेरे पास से ठीक होने नहीं होगा और मैं उत्थे गाख लेकर गया उत्थे ना तुसा को बिलकुली कोई हाई ती एक किलो मेटर दूर आए नहीं कि कितने लगें वी मेंट लगें सारे इशारे उश्रे पापू के ते उन्हान अपड़ा दितर भी अश्योरो अडाइसो ले लिया उन्हाने को थोड़ा है कि अट रूज़ा है कि यो गया सारी चुप कर गए हो आप फतेली खांसा आए ले ले जली कि यह द खांसा फॉल कि अपना घ्लाम जड़ाया और कलया ऐसे अपना कलाम घड़ाया रहा है और रही हो जो डिए राड़य जैसे अगीजिए वोगला कर रहे हैं यह ना वो राफजी है ज्याबाई यह वो राफजी है वो उमर इजम के नाम से जो मशूर नहीं हुआ था राफजी उमर इजम जिसमें सहाबा को गारिया दिया और का मैं बैठा हूं लाइब इस तरह करके ना इसने इसकी वीडियो बड़ी वाइरल हुई थी यह दो राफजी है इस तरह की मशूरी तो फिराउन को भी मिली थी आज तक मिली हुई है ऐसी मशूरी के जब भूक है तो फिराउन वाली के तो वेसे तो चार पठे काम करें तो हो जाती है ना अजिए मशूर हो नहीं कोई अख़ा काम है गाली यह कपड़ करने पेने इन बस कोई मुतनाजे जी गाला कारद यह तो बंदा मशूर जाबाई अखरस दे जड़े माना ने और मतलम के गुंगा तो गुंगे तो बोलन वाले वास्ते इस तुमार उन्देने की एदा माना की रहेगा अखरस दा जरा मालिक को अब जरा में जरा में जरा में जरा में पेड़ के बात कर रहा हूं शायद नहीं पहुंच रही आवाज पहुंच रही है आ मन्जी साब आ है यहाँ बान्जी साब आप हैं मंची साब एत नहीं जे जी पिरशना आप रहा है अचा इनने जाके दिवाह किया बात बता दी लेकिन उनको समझ बेन हैको समझ रहाए हु यहां पर अपर कुछ गुफतबू आगे बढ़ानी हैं हमने शेख वकास साहब अलामा जियारसूल साहब और हमारे अली साहब जितने भी साथी बेटे हुए है अलामा मन्जी साहब जी अलामा मन्जी साहब प्यारे बाई तो बात ये है कि अनजलना अलहदीद आओ और इसी तरह जो चुपाओं के बारे में इससे क्या मुराद है इसकी क्या तावील है इसका क्या मतलब है बताएं अपनों मशुरा दे दें जी मेरे तो सीदा सीदा मशुरा है कि अल्ला आओ ने ये वाक्री नाजल किये था लोहा भी नाजल किया था बात भी नाजल किया था और भी जिस जिस चीज़ बारे में वैसा वैसा ही होगा है मेरा दो सीधे दर मोकब scientifically प्रूव है न ये लोहा नाजल हो न लिबास भी नाजल हूए नाजल हूए असमान से अगर असमान का अभा असमान से अगर असमान का अब करती है तो पिर जहां अलागी तो नाजल के नाजल हूए तो वही तो बात है ना कि क्या हम इसके बारे में कहेंगे साथियों को क्या बताएंगे क्या समझ में आए बात इतना अल्ला ने बताया उतनी ही समझ में आए कि नादल किया है अल्ला ताला ने को जन्नत से नादल किया या असमान से नादल किया जहां से भी किया वो अल्ला को जहां बित्र पता है लेकिन अल्ह ताला ने यतनी हमें खबर दी है हमने तो अतनी ही बतानी है शेख वकास साथ पीर साथ इसमें जो चीज अगर एक अल्ला की तरफ से नाजल की हुई है नजी तो उसकी निस्पत मेरे नजदिक सो फिस्ता असमान की दरफ से होती है असमान से नाजल की है अल्लामा मंजी जी जी बिलकल मैंस बारे में कुछ भी नहीं जानता उसामा साहब अल्लामा मंजी साहब जाब साथ तो बेहतरी है अल्लामा उसामा साहब उसामा साहब बताईए मैंने बता दिया भी साइंटिफिकली ये प्रूव है लोहा भी नाजल हुआ है और लिबास भी आसमान से नाजल हुआ है कहां है वो प्रूफ सांटिफिकली आपके पास है इसे लाइफ शो करवा देते हैं हाँ पेश कीजिए मेरे पास मैं देख लेता हूं हवाला देख लेता हूं इसके उपर काधियानियों से एक बार बात हुई थी तो वो कह रहे थे लाव परूफ तो हमने कुछ इसकी तहकी की थी तो हमने इसके उपर तहकी की थी तो पर हमने साइंटिफिकली भी किया प्रूफ हो कि लोगा जो है वो जमीन जो है उसको पैदा करी नहीं सकती जमीन या असमान से ही नाजल हुआ है मैं उसको हवाला देखता हूं ड्रेस आपका लिबास लिबास भी आसमान से नाजल हुआ साइंस ने साइंस ने साबित किया चुपाए भी जो है बकरी बेड़ वगेरे सरह आसमान से नाजल हुए ये भी साबित किया अच्छ और कोई हजरत पपूजी पपूजी क्या हाल है पपूजी अच्छ पिर साब एक सवाल है अच्छ पिर साब मेरा एक सवाल है ये कुकड कुकड कहां से आई है कुकड हाँ जी हाँ जी अंडा पहले आया से ये कुकड बैदा बैदा कबल दिजाजा वल्ला दिजाजा कबल बैदा इस पे तो एक मनादरा भी कापी लंबा चोड़ा हुआ है जी जी क्या है सवाल कीजिए मुहतरम जब आट अपने लंब इस जमीन को पैदा किया तो क्या है यह सारा कुछ साथ ही पैदा कर दी ता «जमीन पे» जी करिंद परिंद चुपाए लोहा पहाड और पानी जानवार सारे ग्यावी एक साथ ही पैदा कर दी झार Á मिसाल के तोर पर जमीन बनाया और पिर ये है कि एक इजमाली बात की वुकद्र अफिहा अक्वात हा तो इसमें जो जो चीजें इसमें समा सकती है या जो इसकी ताकत है जिनको समा सकता है उन चीजें को भी पैदा किया लेकि ये तो नहीं कि ये चीज़ पहले दरुख बनाये पिर फुरूड बनाये पिर गला बना लिया पहले ये इस तरह का कोई तर्टीब नहीं है जतना जरूरा है खलक लकुमा फिल अर्द ये तमाम मखलूक तो हैं जतने चीज़ें आपको निजर आ रहे हैं तो अल्लह पाक ने इनको बनाया खलक लकुमा फिल अर्द ये जमीएं तुमारे लिए बनाए गई है ये खुद से नहीं है बनाएं लह ने लेकिन तर्टीब का कोई जिकर नहीं है जे जिया भाई ये आईरन का देख लें के साइंटिफिकली वो अफिशली इनकी वेब साइट है जहां से यह भाल है कि आईरनेगे इस मेरे इंस इस इंस तर्ड गेस स्पेसिफिकली रेड सूपर जायंट याइंट यह नियुदम इस तर्ड जो अब भी तस्वीर आ रही है और इसमें जो वो लेर जर वो बता रहा है कि यू ए जिए आईमें आईमें लेंट जो इनकी एंटो यह तो आगे इन मास स्टार्स के जो ने बताई हैं लेयर इनके अंदर देख रहे हैं वो बताते हैं कि यह जब फ्यूजिन हुआ है उसके बाद है वो नीचे बरिस्टर भाई भी इसकी तस्दीक कर देंगे यह भी जानते होगे यह जो भी कोई साइंस के अवाले से जो स्टूड कि नहीं अच्छान यह काद्यानी है तो साइंस का सुड़न हो साइंस काद्यानी से बड़ा साइंस दान और गौना से एक और भी आगया साइंस्टिस्ट असीवी टिकल लई गया पायन कसरे स्लीव करंडें यह है जी प्रूफ और यह कहा है है के यह जमीनी ऐलिमेट नहीं है अश्य HE जह बिलकुल जमीन इसको इस जो बिल्कुल वो कह रहे हैं कि इसमीन इसको जो है वो प्रिड्यूस करें नहीं सकते यह आस्मान से नाजल हुआ ना यह जो फ्यूजन हुआ और लिबास के लिए लिबास कहां से नाजल हुआ भई यह जी लिबास का भी कोई आई लिए क्या कहती है साइंस लिबास के बारे में लिबास के बारे में क्या है वो भी आस्मान से उत्रा है अच्छा क्या नाम है अपना शेख लिबास के बारे में क्या है वो भी आस्मान से उत्रा है लिबास के बारे में कुरानी आयत क्या है लिबास के बारे में यह आया कि नजूल हुआ ना तो नजूल का तो जो जिस चीज़ का नजूल अगर रभ की तरफ से है तो वो अस्मान की तरफ से है ना क्योंकि अल्ला कर जिस चीज़ को नाजल करता है तो वो अस्मान से नाजल करता है यहाँ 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 लिवास भी आस्मान से नाजल हुआ देखें न जस तरह वो अज़द ऐसमेई ले इसलाद असलाम के लिए जो दूमबा आया था तो उसके बारे में क्या अलफाज है कुरान के क्या है वदैनाहु जल्दे बिसलादीम उसमें तो नदूर का लफ़ जई है तो वो देखें न वहाँ नजूल को लफज नहीं है तो उसके बारे में क्या कहा जाता है कि वो जनत से आया है अब अगर जो चीज जनत से आया है तो उसके लिए भी नजूल को लफज नहीं आया तो जिसके बारे में नजूल है तो वो अस्मान से तो वो आस्मान से अगर इल्हास के बारे में आया या बनी आदम कद अन्जलना अलेकुम लेबासम ना जन्ट का लफ अशन लफ मुजूद है ना अस्मान का लफ मुजूद है ठीक? ये बात आब ज्ड़क जाएं ख्रत या बात जो समझने की है क्यूंकि ये अक्सर कादियानी सवाल करते हैं इस चीज़ का और अक्सर बाई जो है वो मतहयर होते हैं किसका क्या जवाब है इसलिए मैं सवाल कर रहा हूँ ना ताकि बाई सुन ले लकद अरसलना रुसलना बिल्बियनात ये देखें रसूलों के लिए भी ये रसूल के लिए क्या अरसलना आया रुसलना बिल्बियनात वा अन्जलना माहुम अल्किताबा अब किताब के लिए अन्जलना माहुम अल्किताबा अल्फाज आये वल्मीजाना लीकुमिंहनासा बिलक्स्त आगे वाँजलना अजया है वाँजलना नाले हजईदा लफज आजलना आया है कि लिए भी लफज आनड़लना आया और और वो आठ जो लत अलाह ने परमाई ना आठ है nี้ चुपाये मोवेशी उनको भी उतारा है पुछकए कुम मननफस वाहिदा थम जजाला मिनहा जजाज़ा जजलना लकुम मन अनाम फमानिया एजवाज जी खुलुकुम फी बतौन उम हाथिकुम मिननफ उल्च कुम भानिस वाहिद झाल्कुम यहां पर भी लब्जे अन्जल आया दो जगाँ आप देखें किताब के लिए क्या आया अन्जलना अन्जलना आपने गोर किया या नहीं किया किया चाहता हूँ गोर किया भाई या नहीं किया जी जी वए अन्जलना माहुमुलकिताबा और यहां पर वए अन्जलना लकुम् मिनल अन्आमे फमानिता अजवाच अब लब्ज आस्मान नहीं लब्ज जन्नत नहीं कहां से नाजल हुआ बाई ने कहा अलामा जिया साहब ने कि बई लब्ज आन्जलना तो बस नाजल किया यहीं मानी है ठीक है मुफसरिन ने यह माना भी किया हुआ है लब्ज अन्जल आया तो बस अल्ला पाक ने और वहां पर मुफसरिन ने दरज की हैं कि यह चीजें जो है यह चोपाए वगिरा यह पहले इनकी तखलीक हुई है जन्नत में और जब हदरत आदम को वहां से निकाल दिया गया तो उनके साथ यह चीजें भी निकाल दी गएं लेकिन यह अक्वाल और आरा है नबी आरे सलाथ वसलाम से कोई इस तरह की बात थाबित नहीं लेकिन इतने जरूर है कि जब आया वा अन्जलना लकुम मिन अलानाम थमानियत अजवाजिन बस यह वही लेंगे अल्लह पाक ने नाजल किया है अबने किसीर कहते हैं इसका मतलब यह है आई वा खलक लकुम मिन दुहूर अन्आमि थमानियत अजवाजिन यानि जो चौपाए हैं उन से हमने आठ किसम के उनके पीटू से या उनके सुल्ब से हमने निकाल दिये आठ किसम के चौपाए मजीद गुफटगू करते हुए यह कहते हैं कि अल इन्जार अला जाहिर ही वलाकिन जालिक ला याणि इन्नल अन्आम मुन्जिलतु मिन स्समाई यह बात तो बिल्कुल है कि अन्जल ना आया जाहिर तो यही है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यह आस्मान से आए नजूल हुए यह जन्नत से आए यह बात आप क्यों ले रहे हैं वजह इसकी यह है कि अन्लाह लम यद्खर फी आयत फी आया अन्हा मुन्जलतु मिन स्समाः वजह इसकी यह कि अन्लाह पाक ने यह तो नहीं फरमाया कि आस्मान से मिने उता रहे हैं आप ने क्यों यह लिया कि आस्मान से बलके फरमाया वजह इन्नमा मानी इन्जालहा अन्हा नजलत मिन असलाब आबाईहा इला बतून अमहातिहा थम्मन जलत मिन बतून अमहातिहा इला अर्द मानी इसका यह है कि जो आबाई हैं जो मेल है उनके सुल्ब से जो पानी टपका नाजल हुआ ना वो टपका कहां पे फीमेल के रहम में थम्मन जलत मिन बतून अमातिहा इला अर्द पिर जो है उमा के पेट से फीमेल के पेट से वो जमीन पर उत्रा यह है इसका मतलब आपने क्यूं ले लिया के आसमान से और इस पे क्यूं हुझते कर रहे हैं यह बात तो है नहीं यह है वो बात जो मुफसरीन ने की है और हमारे उलमा और फुकहा ने की है इंजाल अगर लफ आये है वहां करीना हो इस तरह का तो ठीक लेकिन नहीं है जिस तरह नुजूल मतल है मिनस्समा लेकिन यह कभी नहीं आया वा अन्जला लकुम मिनल अन्आमि थमानियत अजवाजिम मिनस्समा ऐसा तो नहीं है तो इसका असल मफहूम और असल मफहूम और असल फहम यह है कि अन्जला कहां से वो जो फखल है या फीमेल है जब वो जिमा होता है वती जो होता है युन्जल मा उल फखली मन अलुग इला रहम अन्था जाहरी बाते उपर से ही आता है और पिर और रहम मादर में पिर जो बच्चा है वो भी जमीन पे है उपर से ही जमीन पे ही गिरता है यह है मसला असल यहां यह नहीं बताया गया कि تخلیق कैसे हुई कब हुई वो बात तो बताये नहीं गया यह भी मेल और फीमेल का मिलाब हो रहा है यहां से बात शुरू है वहां से शुरू नहीं है जिस तरह से हजरत आदम कैसे बनाए गए वो तो शुरू मट्टी से यह वो सारा कुछ पिर जो है उनको जाउनत में रख द बनाए यह बात नहीं हो रही है बालके यह बात हो रही है कि जो नसल चली है वो कैसे चली है वो इस तरह से चली है कि जो मेल है जब जिमा करता है यह वती करता है वो पानी उसका जो है नुजू होता है कहां पर रहम में और रहम में वहां बच्चा बनता है पिर जब वो टा और हमारे उल्माने गुफ्तकू की है इन शीज़ों के बारे में ये भी साती जान जाएं क्योंकि जो जिस तरह के कुट हज़ितियां करते हैं ना अहमदी हजरात के आस्मान से उत्रा नहीं उत्रा आप यही कहें को यह आस्मान का लवज है अगर है तो ठी आज बात हो रही थ फिवे हमारे नजीर साब थे उनुन ने कहा हैं कि आपने आस्मान का लवज दिका दिया ल्ला ने कहा हो कюда मुमा हम लेम ले लो कि techa है मैंने कहा दिका हो जब उने देखा कहां आस्मान का लवज नहीं है तो पिर यह अपनी तर्फ से बनाया हो एक स्वाल है लिसके कोई हक् ये है वो असल बात और ये है वो हलकी पुलकी बात जिसको याद करने की जरूरत है मन्जी जी समझ गए जी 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 पिर साथ आ बस इस बात को आप समझ जाएं शेखोका साथ आपने सुन लिया ये तो एक ना मिनस समा दूसरा ये के निस्बत करना उपर से निचे की अन्जलादा उपर से निचे अब आस्मान उपर है हम कहते हैं कि भई उपर आस्मान की तरफ से में से या तरफ से ये कहना तो इस तरह कहा भी सकते हैं कि भई उपर से ही अब आस्मान उपर है तो हम निस्वत करते कि अज़ते बिल्कुल ओपर आसमान की तरफ से यह नाजल ओगा जैसे बारेश नाजल हो आसमान की तरफ से अजा है बारेश तरक में से और बाहत हो जाती है लेकिन अगर किसी चीज उतरना ओपर से नीचे अगर तो करीना यह पाया जाता है जैसे की मुवेशी जो है वो अभी वो दंबे के बारे में भी वकास भाई बता रहे थे तो अब वो निस्बतन अगर कोई कह दे अगर अगर अलफाज मजूद नहीं है निस्बतन अगर कह दे निस्बत करके आस्मान उपर है और उपर से नीचे का तो फिर कोई मेरे के हाँ से ऐसे भी बात नहीं है देखें जो बात है ना कि आस्मान से उत्रा आस्मान के लफ़ नहीं है ना फिर उसमें वो जगड़ा शुरू कर दे तो जो मुफसरीन ने तफसीर की है और बाती की है और मेरे खाल में वो ज्यादा मुनासिब है ना के हम खामखा उनके साथ जो है वो सीख पसा ले बाहर हाँ यह क्या सकते हैं कि बिल्कुल भी नाजल हुआ है अब देखिए मिसाल के तोर पर मैं और आप गाड़ी में बेटे हुए है मैं उतर गया आप उतर ही नहीं रहे अरबी में मैं आपको क्या कहूँगा अगर मैं नाम ही नहीं लूँगा अगर मैं नाम ही नहीं लूँगा यानि गाड़ी से उतर जाओ या मैं नाम ही नहीं लूँगा आप बेटे हुए मुझा भी गाड़ी बंद करके जाना है गर में जाना है आप बेटे हुए पता नहीं क्या कर रहे हैं मैं आपको कहूँगा एल जल याखी मेरे भाई उतरो लबजे वही इंजाल है भाई उतरना या नीचे आना बुलंदी से कोई आदमी दरखत पर चड़ा हुआ है क्या कहेंगे आप या वो खुद क्या कहेगा भई मैं आया मैंने आपके देखा आप कहां थे आप कहेंगे कुन तुछ शेजरा मैं यह चड़ावा तक किनार के दरखत पर या आम के दरखत पर कब कब आया मैंने देखा नहीं आप कहेंगे नजल तू हालन अभी मैं उत्रा हूँ वही लवज है तो ये लवज यानि उचाई से बलंदी से बले कुर्सी से आप उतर जाएं बले गाड़ी से आप उतर जाएं बले जहाज से आप उतर जाएं बले चत से सिड्यों से आप उतर जाएं बहले आप उपर गए हुए हैं उससे आप उतर जाएं उतरना ही को कहते हैं हाँ लफ़ Chinga हो तो आप ये कह सकते हैं कि आसमान से कैसे उत्रा बकरी कैसे उत्रा हूंट वह लफ़ रह ही नहीं वो तुम्हारा तखिक्रasmान के नहीं का अंजला का लफज नजला भी ही रूह अमीन अला कल्बिका रूह अमीन लेकर राहे नाजल हुए हैं समझें नहीं वह पे आस्मान का लफज मैं ये बूच रहता कहीं है वही के साथ या कुरान के साथ कुरान के साथ तो है ना नजल अभी ही रूह लामीन या ये है कि इसको उतार जाता है समाध दुनिया में और पिर वहां जाकर वह आप देखेंगे कि परिश्टे शेयातीन वहां पर वो गात लगा के सुनते हैं पिर उनको जो हो शहाब मारा जाता है वहां तो करीने वजूद हैं ना भैऑ इन्ना अन्जलना हुफी लैलत Championships तो यह ये तमाम बाते हैं वजूद हैं और ये तो बात पकी ए है के तो हम अलफाज इसके हैं उसकी दूलिज दे засकते हैं जहां पर नहीं है तो फ। पिर ना ही प।से ना ही पिर बंदा बाद करें वही एक आम फैम बात है जिस तरह से डाक्टर डेरिंग ने कहा कि नुजूल अल्ला हर ने कह दिया नुजूल नुजूल बाती खत्म अल्ला ने कहा ना हम मैं तो नहीं कह रहा एक तो बात ये है दूसरी बात ये कि नहीं आस्मान से कैसे उत्रा उट उसका जवाब है कि आस्मान का लफ तो दिखा दो कि आस्मान से उत्रा है समझ रहे हैं यानि वो जो गठुजदी कर रहा है तो आपको इस तरह से जवाब देना है मैं ये कह रहा हूँ और जो मुफसरी ने जवाब दिया है तो आप वही जवाब देंगे जो मुनासिब होगा वही इतनी सी बात है आप कहते हैं कि उंट कैसे उत्रा लिबास कैसे उत्रा वही बताओ कि आस्मान से आस्मान का लफ़ है तो हम बताएंगे जब आस्मान का लफ़ नहीं है यह तुम् असल में जो है चांद पिते वो चांद से कैसे उत्रे कोई काई जन्न से कैसे उत्रे भई इन चीजों का नाम ही नहीं है वो तो आप डाल रहे हैं बस नजूल हुआ बिलकुल नजूल का जो लफज है वो मुकामी भी मुराद लेकर रहे जाजाए का ना ये बात को इक्तसार करने के लिए आप उस बात को इक्तसार करेंगे तो ये मुनासिब होगा ये है वो बात क्योंकि अक्सर ये सवाल करते हैं कादियानी इक्तसार माशाला बहुत खूब जबरदस्त अच्छा जया भई अगर यहां पर तो चलें जहां पर करीना मुझूद आए जहां पर मिर्जा कादियानी आसमान का लफज इस्तमाल करता है और कहता है कि वो आसमान से उत्रेगा अपनी एक उलाद के बारे में भी चैता हन Urban से उत्रेगा तो वहां पर भी तो यहां पर कैसे इसको क्या मुआत लेंगे पैदा होना माना इसका पैदा होना भी हो सकता है लेकिन वो ऐसogether है यंजला क्या कहते हैं इसको जिसमें वो पैदा होना भी मुराद लिया जा सकता है जैसे लेकिन उसकी ये तुवील आसमान का लख्जा है जो हम पर सुट करके कि यह पूछता है जहीर तो उसको इल्जामी तो पर नहीं कह सकते हैं? एम्म वह वाला वह दिकाता हूँ उसमें लफज भी मजोद है हम्मर जय्यत का था सारा कुछी उलटाए है उलटा सिदा है इनको खुद विचारा न गूनिसा मजाती है जिस चीज़ का जो दिल करे मानी ले लो इनके हाँ कौन सा कुपबंदी है कोई भी दुनिया का लफज है उसका जो अंसा मर्जी मानी ले लो कोई मसला भी है इस्तियारा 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 इस अब इनकों विचारों को एक बात की समझ नहीं आती कि देखें अगर इस तरह हर लफज का मानी हमने खुझ से गढ़ना है कि नाजल होने का मतलब पैगा होना लेजिया दमिश्क से मुराद कादियान की मस्जद है तो दमिश्क से मुराद कादियान है और मस्जद एकसा से मुराद कादियान की मस्जद है और जो मिनारा है दमिश्क की मस्जद वाला उससे मुराद कादियान वाला मिनारा है जर्दे चादरों से मुमार टटें की मुमारी है मौत से मुराद फता है जो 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 से मराद ये साही का हो मैंजी बिजाल से मराद भी जई साही हो जो दीपा हो मैंजी इसी तरह जो है वो यक्तुल स्लीप से मराद मनादरे करना है उस तरह से जो मर्जी किसी चीज़ का मानी ले लो भी आप अपनी मर्जी से तो फिर वो थेंटी सिटी क्या रह जागी कुरान भी इसकी, जो आधिश में बात गया है, लुए वह नमरियां उसमराद मिर्जा कादियन नहीं है, जिया साब, अगर अगर ये कहते हैं कि जल्द चादरों से वह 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 बिमारियां टटी की, तो टटी से मुराद बिर्यानी क बिल्कुल जब वह आधीस में तवील कर रहे हैं अपने में पूप फिर मिर्जा ने जो तवील की उसकी भी आगे तवील कर सकते हैं जैसे कहते हैं जो मसीव ने मरियम उससे मराद मिर्जा गुलाम अमद का देनी है पास आगे एंगे जो दलील आपके पास मसीव ने मरियम से मराद का देनी होने कि वह यह मारे पास है आद यूल कि आधी नहीं अगर बख्याव देखें वह गुख में कहा चला गया जीजे वकासाब शेखोगासाब बोले है इस तरह वो कहते हैं कि वो मेज़े को में कह कहते हैं तमसील नहीं है निकना हमारे पास तमसील दजाल की अथेंटिक अधीज से मतलब एथेंटिक दिलिल नहीं की मरज़े की अच्छा ये देखें ज्याब भई कहता है वो जैसे मिर्जा ताहर कहता है ना कि कोई पेशगोई है नहीं मिर्जा कादियरी नहीं कोई पेशगोई कोई नहीं की कि किसी आने वाले की कि कहता है कि खुदा ताला ने एक कताई और यकीनी पेश बोई मेरे पेश जाहर कर रखी है कि मेरी ही जुरियत से एक पैदा होगा शक्स जिसको बहुत सी बातों में मसी से मुशाबिहत होगी वो आसमान से उतरेगा अब ये कहते है भई आसमान से तो कोई शह उतरे ने सकती इनका ये अकीदा है जैसे वो जहीर आता है वो कहता है भई हम नहीं मानते आसमान से उतरती है को चीछ कहता है वो आसमान से उतरेगा और जमीवानों की रासीदी करेगा असीरों को रस्तगारी बखशेगा उनको जो शुबहात की जंजीरों में मुक्यद है रहाई देगा एक यह पेश्गोई की है अब यहां पर तो आस्मान अच्छा पीर साथ इसके बारे में क्या कहते हैं इनको क्या यह लामी तोर पर अमारा जिन नजरा जिल्द तीन एक सोस्वी जिल्द तो आस्मान वाली रौायत वाली हदीथ में फर्माया है जो उनका वाक्या हो सुना तो कि दजाल मश्रक की तरफ है दजाल मश्रक की तरफ है दजाल मश्रक की तरफ है तीन मरतबा नबी पाक वाली ने यह अलफाज अदा फरमाए तो उसकी क्या ताविल निकाल देंगे? वह भी बताता है चाहब पीज साब फार एक्जेंपल हमने एक जैसे हमने एक निस्बत कर दे कि आस्मान उपर है तो इसके उपर चले माशाला आपने समझा दिया बता दिया अब वही बात यहां पर जो मैंने अभी पेश किया वह कह रहा है कि वह जो जिसकी पेश्गई मैं करना वो आस्मान से उत्रेगा ये तवील करें वो तवील करें ये तवील करें मानने हमा हमारी तवील ये ना मनने हम तो ताविल करी नहीं रहे ना कौन सा ताविल कर रहे हैं बैजन देखें मिसाल के तोर पर नजला ये अलफाज आए तो यहां आस्मान के लफ़ है यह नह वो कह रहे हैं कि आस्मान से उंट दिकाओ उतर रहा है भी हमने कब कहा हमने तो कहा यह नहीं ना कुरान मजीद में अलफास मौजूद है यह तो आपके तुर रहात है हाँ अगर कोई बंदा यह कहता है कि जब आया नजला तो बस नाजल हुए अब कहां से नाजल हुए तैयन करना जो है वो मैं कौन होता हुए को तैयन करूं कि लाजबब आसमान कहूं यह जन्नत कहूं यह जवाब दिया जए सकता है जिस तरह से बहुत आसान है जिस तरह से आ खार व oppression नजला कि देखें लफज आस्मान तो नहीं आया आप अगर कहें आस्मान से नाजल हुए